नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ बात करने जा रहा हूँ indain media पे। देखिए, रिसेंटली रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर की तरफ से एक नोटिस यहाँ पे रिलीज़ किया गया है, एक रैंकिंग रिलीज़ की गई है। इस रैंकिंग के हिसाब से टोटल 180 कंट्रीज़ की प्रेस रैंकिंग को रिलीज़ किया गया है दोस्तों। और उस प्रेस रैंकिंग में इंडिया का जो नंबर है वो 161 आया है। देखिए, क्यों 161 नंबर पे indain media आई है, इस पे हम लोग आज डिस्कस करेंगे। क्या वो कारण रहे कि जो इंडियन की मीडिया है उसका रैंकिंग जो इतनी लो क्यों आ रही है, क्यों वो पाकिस्तान या बांग्लादेश इस तरह की कंट्रीज से भी नीचे की रैंकिंग पे इंडिया की मीडिया की रैंकिंग आ रही है। देखिए, इसका जो कारण है वो हम लोग डेली देखते हैं कि किस तरह की रिपोर्टिंग जो वो हमारी मीडिया आजकल कर रही है। जो क्वेश्चंस उसको अपोजिशन के बजाय रूलिंग पार्टी से पूछने चाहिए, वो नेचुरली वो सीधे के सीधे जाके अपोजिशन से पूछ रही होती है। वो साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि आजकल indain media की जो डिबेट्स हैं, जो डिस्कशंस हैं, देखिए पहले क्या होता था, इन डिबेट्स डिस्कशन से हम लोगों को सीखने को मिलता था। डिबेट डिस्कशन में क्या होता है कि अलग-अलग आइडियोलॉजी के लोग आकर के बैठते हैं और उन आइडियोलॉजीज़ को जब हम लोग सुनते हैं तो हमारा एक न्यूट्रल जो है नज़रिया बनता है। लेकिन आजकल के डिबेट्स को आप सुनोगे तो वहाँ पर पे जो लैंग्वेज यूज़ की जाती है, पहले नंबर पे तो वो लैंग्वेज जो है वो बद से बदतर लैंग्वेज होती है। उनका बिहेवियर आप देखेंगे, जो पैनलिस्ट वहाँ पे बैठे होते हैं उनका भी कुछ अजीब सा होता है। और मैं बात कर रहा था कि टॉपिक्स, क्यों मीडिया का स्तर इतना गिरता जा रहा है। आप मीडिया के टॉपिक्स देखिए, जिन टॉपिक्स पे वो डिस्कशन कर रही है, उनके टॉपिक्स हैं हिंदू मुसलमान। रिसेंटली उत्तराखंड में आप लोगों ने देखा कि किस तरह से जो है मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट करके वहाँ से निकाला गया। किसी भी मीडिया ने उसको गलत नहीं दिखा। हाँ, कुछ लोकल मीडियाज़ हैं जो अच्छा काम भी कर रही हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये कि उन लोकल मीडियाज़ को देखने वाले व्यूअर्स बहुत कम हैं, तो उनकी आवाज़ यहाँ पे ज़्यादा पहुँचती नहीं है। लेकिन नेशनल मीडिया बिल्कुल उस पर मौन है। रिसेंटली एक क्लिप जो वो वायरल हो रही थी indain media की तरफ से ही, दिल्ली में जो बाढ़ है, ये क्लिप आप लोग देख सकते हैं। इसमें क्या हो रहा है कि रिपोर्टर ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि किस तरह से पूरी जो दिल्ली है वो बाढ़ में डूबी हुई है। वो रिपोर्टिंग कर रहा है पानी में खड़े होकर के, लेकिन उसके पास की ही वीडियो रिलीज़ होती है और उसमें ये दिखाया जा रहा है कि वो जो रिपोर्टर है वो जानबूझ के पानी वाले एरिया में गया हुआ है, उसकी साइड पे ही जो है वो पूरा एरिया साफ है। और साथ ही साथ कोई भी आपको एम्प्लॉयमेंट या कोई भी गलत पॉलिसी अगर सरकार की आती है तो उस पर क्वेश्चन करने वाली मीडिया हमें आज नहीं देखने को मिलती। आपको याद होगा जब किसान कानून आए थे उस टाइम पे मीडिया ने उसके बहुत फ़ायदे बताए। किसान कानून इस तरह से फार्मर्स के लिए फ़ायदेमंद हैं, उनकी इनकम बढ़ेगी, लेकिन जब दो साल के बाद, प्रोटेस्ट के बाद किसान कानून वापस ले लिए सरकार ने, तो वही मीडिया आपको फिर से उन कानूनों के नुकसान गिनाने लगी। तो आप देख सकते हैं कि मीडिया जो है वो न्यूट्रल बिल्कुल नहीं रही, लेकिन मीडिया का न्यूट्रल होना डेमोक्रेसी में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम लोग छोटी क्लासेस में पढ़ते थे सिक्स सेवन्थ एट्थ में, तो वहाँ पर हम लोग पढ़ते थे कि मीडिया जो है वो ब्रिज होती है गवर्नमेंट और पब्लिक के बीच में, कि पब्लिक की जो डिमांड्स हैं, पब्लिक को जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो मीडिया सरकार तक पहुँचाए। लेकिन आप लोग मुझे एक ऐसा डिबेट बता दीजिए जहाँ पर पब्लिक के किसी इशू पे रोज़ाना डिबेट हो रही हो, एम्प्लॉयमेंट पे डिबेट हो रही हो, इन्फ्लेशन पे डिबेट हो रही हो, क्राइम पे डिबेट हो रही हो, भुखमरी पे डिबेट हो रही हो, पोवर्टी पे डिबेट हो रही हो, बिल्कुल इन मुद्दों पे डिबेट नहीं हो रही है। आजकल तो सीमा हैदर पे डिबेट हो रही है, आप देखेंगे प्राइम शोज़ किए जा रहे हैं। मैं क्या किसी एक चैनल का नाम लूँ, सभी चैनल जो हैं वो इसी तरह के टॉपिक्स पे ही डिबेट करे जा रहे हैं। सो, मेरे बोलने का मकसद आज का इतना ही था कि इंडियन जो मीडिया है क्यों उसकी रैंकिंग इतने नीचे आ रही है, वो कोई हमें उसमें चौंकने वाली बात नहीं है, क्योंकि हमारे जैसे काम हैं वैसे ही हमारी रैंकिंग आएगी, है ना। जो बच्चा क्लास में कम पढ़ता है उसके जब रिजल्ट आता है तो उसके रैंकिंग वैसे ही कम आती है। तो इसी तरह से जब जो हमारी मीडिया है वो कम पढ़ रही है, वो अपना जो उसका काम है वो नहीं कर रही, इसीलिए उसकी रैंकिंग जो है 161 नंबर पे आई है इस बार। इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है और मुझे लगता है अगली बार जो 180 में से 180 नंबर पे ना आ जाए। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही।